प्राइवेट बैंक से लोन लेना एक व्यापारी को भारी पढ़ गया 85 लाख का लोन लिया था 65 लाख भर दिये हैं एक करोड की अब मांग की जा रही है फिलहाल नजर संपत्ती पर है व्यापारी का कहना है कि आखिर कैसे उसे न्याए मिलेगा ये है राजा मंधी के रहने वाले बैपारी व्यकास कुमार बिकास का राजा मंधी बजार में जन्रेल स्टूर है और जन्रेल स्टूर के उपर आवास भी है विकास कुमार का कहना है कि 2016 में आई ईए धिल से पहले 50 लाख फिर 15 लाख और उसके बाद कोरोना bil हमें 20 लाख बैंक बाले से मैंने एक लॉन लिया था आई आई है फेल प्राइविर फाइनेंस कंपनी से और मैंने की कई वार सिकात भी करी मगार मेरी मैंने लिया था तुक्डों में ओले-ओले करके 85 लाग रुपे अब इसमें मैं 65 लाग रुपे जमा कर चुका हूं मैंने इन से पेपर म यह थे प्रोपर्टी मेरी डाई करोल रुपे की करीम है दोनों मिलाक है हां और इन्होंने पेपरों के बारे में में लिखके ने दिया इसलिए मेरा लॉन ट्रांस बननी हो पाया और जे मेरी अनाप सना ब्याज लगा रहे थे सवा लाग रुपे महीने की किस्त बदा रहे मेरे पीरियस बैपारी का कहना है कि 2 सिटंबर 2022 को मामला कौट पउंचा था ऐसा बताया गया है कि धाई करोड की बिल्डिंग पर प्राइवेट बैंक की नजर है एसेम के साथ टीम बिल्डिंग का पजेशन लेने पहुची थी इन्हों ने प्रिसासने अधिकारियों के यहां पर फाइल लगा दी करने के लिए आदेश दे दिया मेरी संपती दो प्राइवेट करीब जमीन है वह ड़ाई करोड की बैटाई बैंक वालों की नियत खराब उस प्राइवेट मुझसे भी सुरू से कहते आए हैं कि हम तुमारी प्राइवेट को ले लेंगे और तुम कुछ नहीं कर पाए हमारा साथ तारिकों मेरे परजेशन करने भी आए थे तो हम लोग तो गए नहीं थे दुकान बंद थी हमारी मेरे घर में जबस ती बैंक वाले घुज गए और मेरी बैटी के संग बत्तमी जी करी तमाम और अब 21 तारिक को कह गए द्वारा आने के लिए अगर मेरे साथ कोई गड परिसाने प्रिद बैपारी का कहना है कि वो बकाया को चुकाना चाहता है लेकिन बैंक की मंसा कुछ और है नहीं मिल पा रहा है ऐसे में पूरा परिबार डेप्रेशन में आ गया है नुकसान क्या होगा मेरे बच्चे डिप्रेशन में चले गए हां कर होना वेज़निस करा मेंने कपड़े की दुकान करी उसमें चूगे हुए सब कपडा काड़ गए दुकाने बंद रही हमने सौन रही के प्ट्रे करके बेचे अमारा बहूँ नुकसान हो या इसी वेशे ह हमिंटे लबाव कमपनी वाले हैंं मैं भी मार हो गया मेरी तभई खराव हो भी है और मेरे बच्चे और बहु बहु सब परिसान हैं ऌने वह मीचारी को निकल लॉंस पाटओ मैं एक कोड़नई जबत 15 GYR के अलसक अगयी सब भी perform कर ऐते Cooking घंज हो और डीम साप कहा था उन्होंने कह दिया कि मेरे असिस्टेंट से बात करो और कोई सुनने को तयार नहीं है हमने डी आटी में भी केस कर रखा है वहाँ पे बैंक वाले अपना रिपलाई फाइल नहीं करते हैं जिससे के जी कारवाई आगए चले जे नायाज तरीके से हमें पर हैं ऐसा भी हो सकता है इस मामले में कुछ जानकारी को छुपाया गया हो बहराल जो भी हो इस मामले ने प्रिवेट बैपारी के सामने कई सारी मुसीवत खड़ी कर दी हैं परिवार के सामने मुसीवत खड़ी कर दी हैं कोई ऐसा रास्ता निकालना होगा जिससे बैंक को भी रहत मिले और बैपारी और बैपारी के परिवार को भी रहत मिल सके अपने बिजनिस को सुदानने के लिए प्राइवेट बैंक लॉन का आफर देती है लेकिन कभी कभी ये लॉन भारी पड़ जाता है बिजनिस को सुदानने के लिए लॉन लिया जाता है पहले से ही बैपारी मुसीबत में चल रहा होता है लॉन लेने के बाद मुसीबत और अधिक बढ़ जाती है IIFL से लॉन लिया गया 65 लाग रुपए अदा भी कर दी गए लेकिन बैंक का लॉन चुकने का नाम नहीं ले रहा है बैंक के लोग चाहते हैं कि संपत्ती जप्त कर ली जाए ऐसे में बैपारी की हलत को आसानी से समझा जा सकता है पूरा परिवार प्राइवेट बैंक की इस कारवाई से टेंसन में आ गया है डेप्रेशन में आ गया है सबाई नहीं पा रहा है परिवार आखिर क्या कुछ किया जाए हर दरवाजे पर प्रात्ना पत्र के माध्यम से दस तक दी जा चुकी है लेकिन कहीं से रहात की कोई उम्मीद दिखाई नहीं दे रही है प्राइवेट बैंक के लोग आई दिन धमका रहे हैं प्राइवेट बैंक चाती है कि किसी तरीके से धाई करोड की संपत्ती को जब्त कर लिया जाए सवाल यह उड़ता है आखिर बैपारी बिकास कुमार कहा जाए कहां पर नियाई की गौहाल लगाए कैसे अपने परिवार को बचाएं कैसे अपने बिजनिस को बचाएं अपने साथ एक दुबे के साथ राकेश का नोचिया सी नियूस आगर